हलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं रिफाइंड की बोटल से प्लांट का पोट बनाएंगे और उसमें हम प्लांट लगाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले रिफाइंड की बोटल पर ये जो स्टीकर है उसको उतार लीजिए और गरम करके चक्पू से काट लीजियों से आ Sum होब करने गापड़ी से पानाकय इसे ए अफनके बांगे और कोई एक होगा थार्ख नगीजियों से लिया वेस्ट पड़ार है तो आप लाएंग नगीजीयों से शाइं इसाथ बनाते हैं इंजियों सेंखे लिए प्लांट लगाएंगे अगर आपके पास कोई भी पुराना फ्लार पड़ा हो तो भी आप लगा सकते हैं कोई फालतु कपड़ा पड़ा हो कलर फुल तो भी उसके इसके फोरेड पर बांद सकते हैं मैंने असे सिल के पर लगा दिया है तांकि वह उत्रे नहीं अच्छे से लगा रहे हैं अब से लिप्स बना रही हूं पेंट कर रही हूं केमल के अपने कलर यूज़ करने हैं तांकि वह बारिश वगरा में पानी लगे नहीं से निकले नहीं बनने के बाद यह अच्छा लगता है और यह भी एक क्राफ्टी है यह मेरी न्यू क्रेटिविटी है मुझे गार्डनिंग का बहुत शोंक है तो मैं अपने चोटी सी गार्डन में अपने बहुत सा रिपोर्ट में प्लांट्स लगा के रखती हूं देखो यह हैंगिंग में बन गया है इसको आप ऐसे हैंग कर सकते हैं यह मैंने इसमें बिच्वूटी लगाई है इसको आप ऐसे दूसरे तरिक्वे से स्टैंड में भी रख चकते हैं तो अभी अच्छा लग रहा है यह मेरे कुछ दूसरे प्लांट्स हैं गंबलों में लगे हूए हैं और यह मेरे चोटे से गार्डन में क्रेले लगे हूए हैं तोरियों की भी बेल हैं और मैं आपको थोड़ा दिखा रही हूँ तांकि आपको अच्छा लगे यह मैंने लग लग प्लांट्स लगाई हूए हैं खुद ही मैं गार्डनिंग करती हूँ मैंने कोई माली नहीं रखा हुआ सुब्ही उठते ही पहले मैं इनको पानी वेगारा दित्ती हूँ और यह कुछ सीडियों में भी मैंने रख रखे हैं इंडोर प्लांट्स हैं इनको दूप की ज़ूरत नहीं होती और आगे मैं कुछ आपको अपने पुराने घर की दिखाऊंगी यही गंबले हैं पहले यह च मुझे रखा के ब्ली और यलो कोलर में थे और इससेैं में वेखिये बोटस में भी लगारा कटिसे में मिलती पेपसी वगेरा की इनकों मैं जारी बोक्रटल मींक्rauen और इसमें अर्ड़ी में मैंने प्लांट्स लगा हूई हुए हैं यह कुछ मैंने हैंगिंग कर रखी है बोटल और यह बड़े गमलों में इट मैटर के लगा रखी है और पदीना भी लगाया हुआ है तो मुझे शुरू से गार्डनिंग की शोक है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्क्राइब और लाइक जुरूर करें और कमेंट भी करें, thank you so much